दोस्तों, विंटर का मौसम है और ज़ाहिर सी बात है कि सभी के गार्डन में इस तरह की खूबसूरत खूबसूरत फूल खिल रहे होंगे। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं plantparent चैनल और आज के मेरे वीडियो की टॉपिक है एक बहुत ही प्यारी winterfloweringplant के बारे में मैं डिस्कस करने वाली हूँ आज। इससे पहले दोस्तों देखिए मेरे गार्डन के कुछ फूल इस तरह सारे फूल खिले हुए हैं और बहुत ही प्यारी लगती है ये विंटर का जो मौसम है वो फूलों का मौसम भी कहा जा सकता है। इसमें बहुत प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे खूबसूरत दिखने वाले फूल खिलते हैं और गार्डन इस तरह हरी भरी लगती है। तो दोस्तों आज की मेरी वीडियो की जो टॉपिक है ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा प्लांट है विंटर की, इसे हम primrose या primula obconica कहते हैं। और ये वाली प्लांट मेरे पास आप देखिए इसमें दो कलर की फ्लावरिंग हो रही है। इस प्लांट में दोस्तों इस तरह की ही वेरिएशंस में फ्लावरिंग होती है, जैसे ये पीच और वाइट कलर की बहुत प्यारी आप देख सकते हैं, इनकी flowers बहुत खूबसूरत इसमें खिल रहे हैं। और ये जो flower है दोस्तों ये स्टॉक में खिलती है, इसकी जो एक लंबी सी स्टॉक निकल के आती है और उसी से ये प्लांट खिलती है। दोस्तों ये प्लांट, अ, primrose का ही एक, अ, वैरायटी है और primrose की दो वैरायटीज़ मैंने अभी तक देखी है। एक ये वाली जो मेरे पास है जो राउंड शेप की लीव्स वाली और ये लंबी सी स्टॉक वाली जो प्लांट है आप देख रहे हैं, ये वाली एक primrose है और दूसरी वाली primrose भी है जिनके flowers नीचे की तरफ खिलते हैं और इनके जो लीव्स की साइज़ है वो थोड़े से लंबे होते हैं, बट अभी ये flower मेरे पास नहीं है फ़िलहाल तो, मगर ये दोनों वैरायटी की ही जो देख रेख है वो सेम ही होती है। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम पॉट साइज़ की बात करते हैं तो इस प्लांट को आप उतनी अगर डीप पॉट भी नहीं देंगे तो भी ये प्लांट अच्छे से चल जाएगी। तो ये वाली मैंने ऐसी पॉट में लगा के रखी है जो छः इंच की है, डीप है बट उतनी वाइड नहीं है, बट फिर भी ये चल जाएगी। दोस्तों ये प्लांट एक परमानेंट प्लांट है, पेरिनियल प्लांट है। अगर आप इसे समर में बचा के रख पाए तो ये आपका साल भर चलेगा प्लांट और ये प्लांट आपके साथ चलते रहेगा। बट इस प्लांट को दोस्तों गर्मियों में बचा के रखना थोड़ा सा मुश्किल होता है। ये विंटर की floweringplant है तो ये विंटर में इस तरह की बहुत खूबसूरत flower देती है। इस प्लांट की अगर हम सॉइल की बात करें तो एक हिस्सा खाद का, एक हिस्सा रिवर सैंड का और एक हिस्सा कोई भी कंपोस्ट, चाहे तो वर्मी कंपोस्ट, काउडंग कंपोस्ट, ऐसी वाली वेल ड्रेन सॉइल में आप लगाएँ जिसमें मॉइस्चर रिटेन हो। और हाँ, इस दोस्तों इस प्लांट को ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत नहीं है। आप इस प्लांट में ज़्यादा वाटरिंग करेंगे तो इनके रूट्स गलने के चांसेस है। तो इस प्लांट को आप तभी पानी दें जब आप देखें कि ये जो फूल है सूख गए हैं थोड़े से या इनकी टॉप लेयर की जो सॉइल है वो पूरी तरह सूख गई है, तब आप इस प्लांट में पानी दें, वरना इस प्लांट को आप पानी दे के ओवर वाटरिंग ना करें। धूप की बात करें तो दोस्तों ये प्लांट विंटर की जो दो से तीन घंटे की धूप है, नरमी वाली धूप है, ऐसी धूप में ये प्लांट अच्छी तरह फ्लावरिंग करेगी और, और इस प्लांट को आप इनडायरेक्ट सनलाइट में भी प्लेस कर सकते हैं या जहाँ पे छन के रोशनी मिले वैसी वाली जगह पे भी आप प्लेस कर सकते हैं। बट ज़्यादा गर्मी वाली जो धूप होती है, बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर जब उठ जाती है फोर्टी डिग्रीज, थर्टी डिग्रीज, तो ऐसे वाली टेम्परेचर में इस प्लांट को सर्वाइव करना थोड़ा सा इस प्लांट के लिए मुश्किल है। इसीलिए जब भी इसका जो डोरमेंसी पीरियड आए, यानी जब भी समर का वक्त आए, तो इस प्लांट को आप बिल्कुल से शेडी एरिया में शिफ्ट कर लें। दोस्तों primrose का ये जो प्लांट है ये गुच्छों में ऊपर की तरफ इनकी flowers खिलती है, टॉप में इनकी flower खिलती है, एक लंबी सी स्टॉक आती है और टॉप की तरफ खिलती है। और अगर इस प्लांट को आप बुशी करना चाहते हैं, इस प्लांट की अगर आप ज़्यादा फ्लावरिंग लेना चाहते हैं, तो एक ट्रिक ये है कि आप इसकी जो स्टॉक है ये पूरी तरह प्लांट अगर पूरा स्टॉक इसका खिलना अगर बंद हो जाता है या फिर इनका जो फ्लावरिंग है वो ख़त्म हो जाता है, सूख जाता है इनके flowers, तो आप ये जो लंबी सी स्टॉक देख रहे हैं उस स्टॉक में आप इसको डेड हेडिंग कर ले या इस पूरी सी स्टॉक को आप प्रून करके निकाल ले, तो ये प्लांट की अच्छी तरह से बुशी बनेगी और ज़्यादा flowers आएंगी। और ये फरवरी मार्च तक इसी तरह की ढेरों फ्लावरिंग इसमें आती रहेगी विंटर तक। ये प्लांट बहुत ही इजीली प्रोपगेट हो जाती है दोस्तों। सीड से आप इस प्लांट को प्रोपगेट कर सकते हैं। अक्टूबर नवंबर में आप इस प्लांट की सीड्स लगा सकते हैं या विंटर में इसकी सैपलिंग्स भी मिलती है। इजीली आप सैपलिंग को भी घर में ला, ला के लगा सकते हैं या सीड्स से लगा सकते हैं। और अगर आप इस प्लांट को किसी तरह समर में बचा के रख पाए तो इसके जब प्लांट बड़ी हो जाती है तो बेबी plants निकलती है, तो बेबी plants को भी आप रूट डिवीजन मेथड से लगा सकते हैं। दोस्तों अगर इंसेक्ट और माइट्स अटैक की अगर हम बात करें तो इस प्लांट में इस तरह अभी तक मैंने देखी नहीं है, आ, मेरे लीव्स में भी इस तरह की अभी तक आई ही नहीं है, तो इतनी ये इंसेक्ट अटैक नहीं होती है इस प्लांट में। बट आप चाहे तो एक महीने में इसे नीम ऑयल का छिड़काव करते रह सकते हैं, स्प्रे करते रह सकते हैं। इससे प्लांट हेल्दी होगी और इनके जो लीव्स है वो शाइनी होंगी, अच्छी होंगी, तो इस तरह आप स्प्रे कर सकते हैं। दोस्तों खाद की अगर हम बात करें तो इस प्लांट को वैसे तो उतनी खाद की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप इस प्लांट में ज़्यादा फ्लावरिंग लाना चाहते हैं, अच्छी तरह इस प्लांट को ग्रो करना चाहते हैं, तो आप कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं तो ऑर्गेनिक वाली ही अपनी वीडियोस में आप लोग देखते होंगे, मैं ऑर्गेनिक वाली ही सपोर्ट करती हूँ और ऑर्गेनिक वाली खाद ही बताती हूँ। तो लिक्विड फर्टिलाइज़र का आप यूज़ करें। आप काउडंग लिक्विड फर्टिलाइज़र बेस्ट है तो वो आप यूज़ कर सकते हैं। ऐसे थोड़े थोड़े से आप डाल दें और दोस्तों पानी डालने का flowers में ये तरीका ये है कि आप नीचे से पानी दे, जैसे कि ये सॉइल है, आप सॉइल को टच कर करके पानी दे, ना कि आप ऊपर से पानी दे। और पानी आप इस तरह दे कि आप देखिए ये जो मेरे ड्रेनेज होल है वहाँ से पानी नीचे आ रही है, तो इस तरह की आप पानी दे। जब भी आप पानी दे एक बार में अच्छी तरह पानी दे और इतना ही पानी दे कि ये ड्रेनेज होल से निकल जाए। और कभी भी फूलों में या ऊपर से आप पानी ना दे और ज़्यादा स्पीड से आप पानी ना दे, इससे जो प्लांट है वो ख़राब हो जाते हैं, flowers भी ख़राब हो जाती हैं। तो दोस्तों primrose का प्लांट विंटर की एक बहुत खूबसूरत प्लांट है। आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही प्यारी ये फ्लावरिंग आती है इसमें और बहुत ही प्यारी लगती है। तो आप भी इस प्लांट को लगाएं दोस्तों। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरे वीडियो आपको कैसे लगी वो लाइक कमेंट में आप ज़रूर बताइए। और thank you for watching my video last तक देखने के लिए। और मिलते हैं आप लोगों से मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and keep gardening. Thank you.